नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है देखना ज्योतिष जरा हटके आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi। तो भैया आज बारी आ गई धनु राशि की, सात रहस्य धनु राशि वालों के और धनु लग्न वालों के। इससे पहले कि आप इसको देखें, मैं आपको बता दूं, पुकारने के नाम से कनेक्ट मत करिएगा। कुंडली खोलिएगा, चंद्रमा को देखिएगा कि चंद्रमा नौ नंबर में अगर बैठा है, नौ नंबर में चंद्रमा बैठा है, या आपका लग्न अगर नौ नंबर का है तो यह कार्यक्रम आपका है। पुकारने के नाम से मैच नहीं करेगा। दूसरी शर्त, चंद्रमा और लग्न में से जो बलवान होगा, मतलब जो जीरो से नहीं, जो पाँच से बीस बाईस डिग्री के बीच में होगा, उनके लिए ये हंड्रेड परसेंट टैली करेगा। सात रहस्य, सेवन सीक्रेट्स ऑफ साजिटेरियंस, चाहे लग्न चाहे मून साइन, चंद्र राशि। पुकारने के नाम से टैली मत कर लीजिएगा। चंद्र राशि, हाँ अलग बात है कि अगर आपकी चंद्र राशि के हिसाब से ही आपके पुकारने का भी नाम हो तो बात अलग है। मूल है मून साइन आपका, चंद्रमा जिस राशि में है वो अगर धनु है और लग्न जिस राशि में है अगर वो धनु है तो ये कार्यक्रम आपका है। कैलकुलेट करिए, जोड़िए, हर राशि के लिए हम बता रहे हैं। नंबर नौ पर आज आ गए हैं सात रहस्य धनु राशि के। नंबर एक, रहस्य नंबर एक, ये आंतरिक रूप से दिखाएंगे नहीं, आंतरिक रूप से जो मैं बताने जा रहा हूं ये चीजें निस्संदेह नकारात्मक होती हैं, तभी ये रहस्यमयी होती हैं, तभी तो इंसान इन्हें शो नहीं करता। अगर ये बहुत सकारात्मक होती तो शो काहे नहीं करेगा? अगर गुण होती ये चीजें तो बताता ना। तो ये रहस्य जो होती हैं ये गुप्त इसीलिए वो रखता है क्योंकि ये निगेटिव होती हैं। तो पहला रहस्य जो धनु राशि और धनु लग्न वालों का है वो आंतरिक रूप से ये अहंकारी होते हैं, घमंडी होते हैं। ये अंतिम सत्य मैंने बताया है, कंफर्म। रहस्य नंबर दो, अपने वस्तुओं को, अपनी चीजों को, अपने संसाधनों को बहुत छुपा कर रखना चाहते हैं, आपको कतई नहीं बताएंगे। इनसे अगर कुछ आपने मांगा तो बहुत मुश्किल है कि आपको मिल जाए। ये दूसरा रहस्य था, मतलब ये बहुत दानवीर टाइप के नहीं होते हैं धनुराशि।
रहस्य नंबर तीन, धनु राशि धनु लग्न, कैलकुलेट कर लीजिएगा, जोड़ लीजिएगा। इनके मन में जो भी होता है उसे एक्सपोज नहीं करते हैं, बहुत खुल के नहीं बताते। आप समझ जाएंगे तो खुल जाएंगे ये। नंबर चार, धनु लग्न धनु राशि, साजिटेरियंस, नाइन नंबर। रहस्य नंबर चार, बहुत गहरी बात बताने जा रहा हूं। अपने बच्चे और अपने पति या पत्नी को लेकर ये किसी भी हद तक जा सकते हैं, किसी भी हद तक जा सकते हैं, किसी से भी टकरा सकते हैं। पंचम भाव से इनका संबंध इतना बेहतरीन होता है कि जिसकी कोई सीमा नहीं। ये बहुत आइडियल हस्बैंड वाइफ, माँ या पिता होते हैं, क्योंकि पंचम से इनका संबंध मंगल वाला होता है, जो कि आक्रामक होता है। ये दिखाते नहीं है लेकिन होता है। रहस्य नंबर पांच, नंबर पांच ध्यान दीजिएगा, बहुत अब ये जितनी इधर के रहस्य हैं ना, ये बहुत खतरनाक वाले हैं। पैसों को लेकर के ये काफी लापरवाह होते हैं, काफी लापरवाह होते हैं, उस पर बहुत ज्यादा फोकस्ड नहीं होते हैं पैसों को लेकर। वस्तुओं को लेकर के हमने बताया होते हैं, पैसों को लेकर के लापरवाह होते हैं। अतः इनका धन अक्सर इनके दोस्तों रिश्तेदारों में फंसा पड़ा रहता है, जिसकी वजह से धनु राशि धनु लग्न के लोगों को अक्सर अपने पति या पत्नी से खूब सुनना पड़ता है कि वो पैसे का तगादा नहीं करते हैं। अब दो रहस्य लव लाइफ और मैरिड लाइफ को लेकर। धनु लग्न धनु राशि, सामान्य रूप से ये जनरल प्रेडिक्शन है। अब धनु लग्न धनु राशि पीड़ित हो जाए, मान लीजिए चंद्रमा धनु में है, शनि बैठा हो, या अष्टमेश या षष्ठेश की दृष्टि पड़ती हो, वो एक जनरल चीज हो गया। सामान्य दृष्टि से हम बता रहे हैं, बहुत सामान्य बता रहे हैं, इसको अन्यथा लेकर के नहीं जाना है। वो एक स्पेशल केस हो गया ना, अगर उस पर राहु की दृष्टि है चंद्रमा पर, चंद्रमा धनु राशि में है, राहु की दृष्टि है, वो स्पेशल केस हो गया। सामान्य रूप से धनु लग्न धनु राशि की महिला या पुरुष पति के प्रति और पत्नी के प्रति कंप्लीटली डेडिकेटेड होते हैं, ये चीज याद रखिएगा। जल्दी इन्हें कोई पथभ्रष्ट नहीं कर सकता in the matter of married life. Special case अलग है, वो तो कोई ग्रह पीड़ित कर दिया तो भटक गया, कोई भटका दिया, वो विषय अलग है। जनरल धनु लग्न धनु राशि की महिला, they are just like very similar to in this matter of married life, very similar to Leos. Singh राशि सिंह लग्न के लोगों के बहुत करीब होते हैं in the matter of married life. Love life, love life भाई साहब इस मामले में एक बड़ा रहस्य है। अगर इनका प्रेमी या प्रेमिका किसी और के साथ फ्लर्ट भी किया तो बीच सड़क पर ये चप्पल मार देंगे, गरिया देंगे, पटक के मारेंगे। तो अगर, क्योंकि पंचम भाव मंगल का है ना, तो अग्रेशन भरा रहता है। Never hurt their egos in the matter of love. प्यार मोहब्बत के मामलों में इनका ईगो हर्ट ना करिएगा, नहीं तो आप पिट जाएंगे, ये मेरी गारंटी है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो आपके सामने हमने धनु राशि के, धनु लग्न वालों के सात रहस्यों को खोला, इनके जीवन के सात रहस्यों के बारे में बताया। धनु राशि धनु लग्न वालों के लिए हमने जैसा कि बताया था कि बृहस्पति नीच राशि में आया हुआ है, लिहाजा आपको बहुत संभालना है अब आने वाले समय पर। और आज ही अर्थात 30 मार्च को ही ये परिवर्तन हुआ है, तो आने वाले 13 महीने आपको बहुत संभालना है, बहुत सावधान रहना है। स्थितियां बिल्कुल ठीक नहीं हैं। वाणी पर अंकुश रखें, गाली गलौज कम करें, लड़ाई झगड़ा कम करें, संयत रखें, मौन रखें। जितना शांत रहेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। Thank you so much. घर बैठे तीन लोगों की कुंडली 15 अप्रैल तक, 15 अप्रैल 2000 तक मात्र इक्यावन सौ में दिखा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। लेकिन मित्रों, प्लीज़ इस महामारी में घर से बाहर मत निकलिएगा, ये हमारी कटिबद्ध प्रार्थना है। स्थिति बहुत विकट और विकराल है। Thank you. नमस्कार। श्री कृष्णा, श्री राधे।